नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali. बुध जो कि ग्रहों में युवराज है, हमारे मैनेजमेंट प्लानिंग ऑर्गेनाइज करने की स्किल के स्वामी हैं, बैंकिंग, फाइनेंस, अकाउंटिंग और कहीं ना कहीं हमारे बुद्धि और ज्ञान के अधिपति हैं बुध। वो मीन राशि में जा रहे हैं, नीच राशि के, लेकिन फिर भी महालक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है। 16 March से 31 March तक बुध रहेंगे मीन राशि नीच राशि में, लेकिन सूर्य, गुरु और बुध का कॉम्बिनेशन कई राशियों को कामयाबी दिला सकता है। आपको मैं यही बताने आया हूँ कि मेष से मीन राशि तक इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मुझसे पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ की किसी समस्या को लेकर मिलना चाहते हैं तो फिलहाल मैं 18 March को दिल्ली हूँ, 19 March को इंदौर रहूँगा, उसके बाद 25, 27, 28 March को मुंबई और 26 March को रायपुर छत्तीसगढ़ रहूँगा। अप्रैल महीने में 1 और 23 अप्रैल को दिल्ली, 2 अप्रैल कोलकाता, 8 अप्रैल हैदराबाद, 9 अप्रैल को बेंगलुरु, 14 अप्रैल जयपुर, 15 अप्रैल लखनऊ और 16 अप्रैल को बनारस काशी में रहूँगा और 24 अप्रैल को मुंबई रहूँगा। अगर आप विदेश में रहते हैं तो 6 और 7 मई को काठमांडू, 13 से 17 मई सिंगापुर, 26, 27, 28 मई को मैं दुबई रहूँगा। आप वहाँ पर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। इसके अलावा दूसरी बात, मैं 19 मई शनि जयंती पर आपको जोधपुर आमंत्रित कर रहा हूँ। आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों द्वारा आपके लिए विशेष अनुष्ठान किया जाएगा। आप मुझसे दीक्षा भी प्राप्त कर सकेंगे और कुंडली का विश्लेषण भी कर पाएँगे। प्रिय साथियों, आइए अब मेष राशि से शुरुआत करते हैं और इस बात को आप जान लीजिए कि बुध क्यों इंपॉर्टेंट आपके लिए, क्योंकि बुध कम्युनिकेशन के लॉर्ड है। बुध आपके स्किल और सेंस ऑफ ह्यूमर के लॉर्ड है। बुध आपके banking, finance, accounting, business management, अगर आप बिजनेस करते हैं तो गुर देते हैं। अगर आपको कोई इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडिया आता है तो वो बुध देते हैं। और वही बुध नीच राशि को रहे हैं, लेकिन किन राशियों पर अच्छा रहेगा और किन के बुरा रहेगा यही जानना है। यहां पर देखिए, बुध थर्ड हाउस और सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड होकर <clears throat> अब ट्वेल्थ हाउस में विराजमान रहेंगे। आपको शारीरिक समस्याओं की वजह से नींद थोड़ी कमजोर हो जाएगी और सलाह दी जाती है कि कम गैजेट्स का प्रयोग करें, रात को जल्दी सोएँ, बढ़िया तेल मालिश पैरों में करवा के फिर नींद लीजिए। शांत होकर मॉर्निंग वॉक पर जाएँ तो आपको अच्छे आइडियाज आएँगे जिससे आप अपना समय अच्छा गुजार पाएँगे। वर्क प्लेस पर आपके द्वारा किए गए प्रयासों से अधिक सफलता दूसरों को मिलेगी, इससे हताश मत होइएगा। बिजनेस पर आपके विरोधी भी सर उठाएँगे और आपको परेशान करने की कोशिश करेंगे। अगर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए काफी मेहनत, do more करनी पड़ेगी। मामा के साथ आपके संबंध अच्छे रहेंगे तो आपको प्यार स्नेह के साथ प्रोफेशनल लाभ मिलेगा। आप अपनी इच्छा शक्ति और प्रयासों से अपने स्वास्थ्य का अगर ख्याल रख दिया तो आप देखिएगा आपको अच्छे लाभ मिल सकते हैं और कहीं ना कहीं नई जॉब या जॉब में कोई परिवर्तन आपको लाभ दे सकता है। बात करते हैं उस विशेष उपाय की। बुधवार के दिन गणेश जी मंदिर जाकर भगवान गणेश जी को 21 गुड़ की डली और दूर्वा अर्पित कर दीजिए, काम बन जाएँगे।
वृषभ राशि, सेकंड हाउस और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड होकर अब इलेवंथ हाउस में बुध नीच राशि के रहेंगे। आप अपने व्यापार को बढ़िया ढंग से चलाना चाहते हैं तो आपको कोई नई पूंजी लानी पड़ेगी, कहीं लोन अप्लाई करना पड़ेगा और फिर डालना पड़ेगा। नई टेक्नोलॉजी आपको आगे बढ़ाएगी। वर्क प्लेस पे पदोन्नति के चांस मिलेंगे, नई जॉब के चांस आपको मिल सकते हैं। आपके काम से आपको सराहना मिलेगी। आप अपने लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर के साथ एक आकर्षण का केंद्र बनने वाले हैं। किसी मंत्रिमंडली के साथ, बड़े लोगों, सरकारी बैंक के साथ आपके रिलेशन बनेंगे। जो संतान प्राप्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं उन्हें अभी और इंतजार करना चाहिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स को और ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। कोई गलतफहमी पालकर आप अपना ही नुकसान करेंगे। आपको कोई स्किन की डिजीज, एलर्जी की तकलीफ हो सकती है, ध्यान रखिएगा। अपनी जेब या बटुए में हरे रंग का रुमाल हमेशा रखिए और श्री गजेंद्र मोक्ष का पाठ करिए। बुध के बुध आपको आशीर्वाद देंगे। मिथुन राशि बात करते हैं। आपकी राशि और फोर्थ हाउस के लॉर्ड होकर अब टेंथ हाउस पर रहेंगे। पिता के साथ संबंध खराब हो सकते हैं, पिता को तकलीफ हो सकती है, अलर्ट रहिएगा। अपने परिवार और स्वयं के व्यक्तित्व के बारे में सोचने और समझने की जरूरत है। आपको नए मौके मिलेंगे और माता जी का आशीर्वाद से आपका काम आगे बढ़ेगा। आपका घरेलू जीवन और पारिवारिक जीवन सुखद रहे, इसके लिए शांत रहना पड़ेगा। बोलने पर उदासी छा जाएगी। वर्क प्लेस पे आप अत्यधिक आत्मविश्वास के शिकार होकर ओवर कॉन्फिडेंस से अपने लिए मुसीबत खड़ी करने वाले हैं। घर के उपयोगी या दूसरी चीजें खरीदने में जेब ढीली जरूर होगी, लेकिन रॉन्ग शॉपिंग हो सकती है, ध्यान रखिएगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज आपको आगे रखेंगे, वो मौके मिलते ही चौका लगाएँ। आलसीपन और लापरवाही की वजह से आपको कुछ तकलीफें खुद ही क्रिएट करें, इससे बचना है। घर में बुध यंत्र स्थापित करें और केसर मिले दूध से अभिषेक करिए गणेश जी का, बुध मजबूत होंगे। कर्क राशि, ट्वेल्थ हाउस और थर्ड हाउस के लॉर्ड होकर भाग्य स्थान में बुध विराजमान रहेंगे। जो स्टूडेंट विदेश जाकर पढ़ना चाहते हैं, दूर दराज में जॉब करना चाहते हैं, तो उनको पॉजिटिव एटीट्यूड रखना चाहिए, पॉजिटिव एनवायरनमेंट अपना बन जाएगा। छोटे हो या बड़े, भाई बहनों के साथ संबंध अच्छे रखोगे, एकता दिखाओगे तो आपके काम ऐसे बन जाएंगे। अगर आप किसी नए बिजनेस या नई जॉब की शुरुआत करना चाहते हैं, यह समय शुभ है। वर्क प्लेस पर आपको किसी सहकर्मी के सहयोग से काम आसानी से करने का मौका मिलेगा, जिससे आप अपनी स्किल को और बेहतर कर पाएंगे। लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर में दोनों मिलकर पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ की गाड़ी को आगे बढ़ाने वाले हैं। ज्यादा बैठने की वजह से सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, साइटिका की तकलीफ हो सकती है। योग प्राणायाम जरूर करिए। हर बुधवार जरूरतमंद को हरे मूंग और हरी चीजें दान करिए। पिताजी के चरण स्पर्श करके आगे निकलिए। पिता और पुत्र या पुत्री दोनों मिलकर अगर बुधवार को गणेश जी के चरण स्पर्श करके दिन की शुरुआत करते हैं तो बॉन्डिंग मजबूत होगी। आइए बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि में बुध इलेवंथ हाउस और सेकंड हाउस के लॉर्ड होकर अब एट्थ हाउस में नीच राशि के रहेंगे। आपका कॉमन सेंस थोड़ा डिस्टर्ब होने वाला है। बुरे ख्याल आना, अज्ञात भय, घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता होगी। कोई बिजनेस की डील आपकी वजह से फेल हो सकती है। पैसा फंसना, नुकसान और धोखा, रॉन्ग इन्वेस्टमेंट, रॉन्ग शॉपिंग हो सकती है। शेयर बाजार, वायदा बाजार, जमीन जायदाद में डील आपकी बनते कैंसिल हो सकती है। जब तक काम पूरे न हो तब तक आप साइलेंट मोड में रहिए।
अपने ऑफिस में आपका कामकाज आपकी वजह से थोड़ा ढीला रहेगा। लेन देन में बहुत सावधानी रखने की जरूरत है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ गपशप एंजॉय सब करिए, लेकिन शॉपिंग सोच समझ के करिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स को कोई अच्छी खबर मिलने से खुशी आ जाएगी। गले का इन्फेक्शन, पथरी की तकलीफ होना या फिर कोई एलर्जी की तकलीफ आपको परेशान कर सकती है, ध्यान रखिएगा। बुध ग्रह को मजबूत करने के लिए यज्ञ हवन करें और गणेश जी को केसर या सिंदूर चढ़ाइए। कन्या राशि की बात करते हैं। बुध टेंथ हाउस और आपकी राशि के लॉर्ड होकर सेवंथ हाउस में नीच राशि हो जाएंगे। आपको वर्क प्लेस में स्थितियां बिल्कुल पके पकाए सामान की तरह नहीं मिलेगी, आपको बनानी पड़ेगी, तब जाकर आपकी पदोन्नति, सैलरी बढ़ना या नई जॉब के ऑफर मिल सकते हैं। आप कोई व्यापार करते हैं तो व्यापार गति जरूर पकड़ेंगे, सबको साथ लेकर चलना होगा। आपके स्वास्थ्य में थोड़ी गिरावट आ सकती है, ध्यान रखना पड़ेगा। हेल्थ इश्यूज अपने घर में भी कहीं ना कहीं आपको तकलीफ दे सकते हैं, हर हाल में आप ख्याल रखिए। आपका पूरा फोकस अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को सेपरेट करने और दोनों को एंजॉय करने के लिए होना चाहिए। नया स्टार्टअप, एंटरप्रेन्योर बनने की कवायद तेज हो सकती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स कुछ गलती की वजह से कुछ चूकने वाले, इससे बचना होगा। बुधवार के दिन सुबह गणेश जी को दूर्वा की 11 या 21 गांठ चढ़ाइए। ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सह बुधाय नमः मंत्र का जाप करिए, समस्याएं दूर होगी। तुला राशि, भाग्य स्थान और ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड होकर बुध अब रोग भाव में रहेंगे। पुराना रोग वापस आ सकता है, मोटापा बढ़ सकता है, प्राण जाए पर वजन ना जाए। मेहनत करने के बाद भी वजन कम नहीं होगा क्योंकि जुबान खाने पीने के जो शौकीन है उस पर तकलीफ आ सकती है। हड्डियों की तकलीफ आपको आ सकती है। एक तो जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करें, इतना आपको याद रखना है। वर्क प्लेस पे अधिक मेहनत करने की जरूरत नहीं, बल्कि स्मार्ट वर्क करने से लाभ मिलेगा। आपके चरित्र पर कोई दाग लग सकता है, ध्यान रखिए। मनोबल ऊंचा रखिए। आप अपने स्वास्थ्य को लेकर सतर्क रहें और अपने खान पान पर विशेष ध्यान रखिए। बिजनेस में अपने पार्टनर के साथ व्यर्थ वाद विवाद आपको कोई लीगल कॉम्प्लिकेशन डाल सकता है। व्यर्थ की भागदौड़, घूमना फिरना, रॉन्ग शॉपिंग, रॉन्ग इन्वेस्टमेंट हो सकता है। मामा जी और परिवार में ननिहाल के साथ संबंध खराब हो सकते हैं, ध्यान रखना पड़ेगा। किसी को आप आत्मिक रूप से कष्ट देने वाले हैं, इससे बचिए। <clears throat> अपने पिता और ग्रैंड पेरेंट्स के आदर्शों पर साथ चलिए। मां के आशीर्वाद से दिन की शुरुआत करिए, सब ठीक होगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आसान तो लग रहा है आपको, लेकिन इतना आसान नहीं है। <clears throat> इसके लिए कड़ी मेहनत और स्मार्ट प्ले करना पड़ेगा। बुधवार के दिन नारियल, एक चुनरी, कपूर और लाल पुष्प की माला देवी दुर्गा को अर्पित कर दीजिए और गणेश जी को कहीं न कहीं दुर्वा और मोदक अर्पित करिए। कपूर की आरती शाम को करिए, बुध ग्रह मजबूत होंगे। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। एट्थ हाउस और इलेवंथ हाउस के लॉर्ड होकर फिफ्थ हाउस में रहेंगे। संतान की प्लानिंग कर रहे हैं, रुक जाएं। स्टूडेंट कुछ अलग ही एडवेंचर करना चाहते हैं, सोच समझ के करिए। लव पार्टनर को लाइफ पार्टनर बनाना है, दोबारा सोचिए। मन में अटकलों और शेयर बाजार में पैसा लगाने की गहरी इच्छा कहीं न कहीं आपको कंफ्यूज करेगी। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट और ट्रेडिंग वाले लोगों को लीगली अवेयर रहना चाहिए। वर्क प्लेस पर अचानक वर्कलोड बढ़ना, नई जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। एकाग्रता की कमी के कारण आप बहुत कुछ खो देंगे। कागजी कार्रवाई, हर काम को अपने देखरेख में करने से सब चीजें ठीक हो सकती है। लव पार्टनर लाइफ पार्टनर के साथ बैठे बैठे गलतफहमी वाद विवाद पैदा कर देंगे। लव बर्ड्स को रिश्ते में गलतफहमी और उसे लाइफ पार्टनर बनाना, जो मैंने पहले भी कहा है, उस पर अलर्ट ज्यादा रहना चाहिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए विदेश जाना और कहीं और दाखिला लेना है तो हर चीज में दोबारा आपको सोचना पड़ेगा, तब जाकर आपको अच्छे लाभ मिलेंगे। छोटी छोटी बीमारियाँ बड़ी बन सकती है आपकी नजरअंदाज करने की वजह से, इससे बचिए। बुधवार के दिन गाय को हरा चारा खिलाएँ, किन्नर को कुछ डोनेट करिए जो उनके काम की चीज है, और कहीं ना कहीं हरी चीजों को दान करना, श्री गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करना आपको बड़े लाभ दिला सकता है। आइए बात करते हैं धनु राशि की। यहाँ सेवंथ हाउस और टेंथ हाउस के लॉर्ड होकर अब बुध फोर्थ हाउस में रहेंगे। बेवजह का कर्जा, फालतू चीजें कुछ मतलब फालतू ही कुछ चीजें आप बेच के फिर पछताएँगे। माता जी के स्वास्थ्य में गिरावट आ सकती है, प्रॉपर्टी और गाड़ी की तकलीफ हो सकती है, नई चीज भी खराब निकल सकती है। अलर्ट रहिए। आपके पारिवारिक जीवन में जो गतिविधियाँ हैं वो ठीक रहे, इसके लिए शांत रहें और लगातार अपना काम करें। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स चीजें खराब होने के चांसेस ज्यादा हैं। वर्क प्लेस में आपके द्वारा किए जाने वाले कामों को काफी सराहना मिलेगी। आप स्मार्ट वर्क करोगे तो पदोन्नति और नई जॉब भी आपको मिल सकती है। बिजनेस में लाभ बढ़ाने के लिए आपको जो आइडियाज मिले उनसे अप्लाई करिए। कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज परिवार में बड़े बुजुर्गों का आने वाले, इसे ध्यान रखिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आपके प्रयास नाकाफी है। अपने समय का सदुपयोग करिए और स्मार्ट वर्क करिए, अवेयर रहिए, ओवर कॉन्फिडेंस को घर के बाहर रखिए। बुधवार की रात को एक नारियल सिर के पास रख के सो जाएँ और अगले दिन वह नारियल गणेश जी के मंदिर में दक्षिणा के साथ अर्पित कर दिए। विघ्न हर्ता गणेश जी का स्तोत्र करिए, पाठ करिए, आपका कल्याण ही कल्याण होगा। आइए बात करते हैं मकर राशि की। बुध मकर राशि के लिए भाग्य स्थान और रोग भाव के लॉर्ड होकर थर्ड हाउस में रहेंगे। पुराना रोग वापस आ सकता है। भाई बहनों के साथ तलखी हो सकती है रिश्तों में, आपकी डिग्निटी कमजोर हो सकती है, आपकी कोई गलती पकड़ में आ सकती है, दुश्मनों को कोई मौका मिल सकता है। और बिजनेस में आपके विरोधी सक्रिय हो जाएँगे और आपकी छवि को खराब करने की कोशिश करेंगे। अपनी कम्युनिकेशन की स्किल को और बेहतर करिए, अच्छा बोलिए, गाली गलौज करके आप दूसरों के आत्मा को ठेस पहुँचाने वाले हैं। कम्युनिकेशन अच्छा रहेगा, इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज आप अप्लाई करेंगे तो टेक्नोलॉजी की मदद से आप अपने जॉब और प्रोफेशन में अच्छे काम कर पाएँगे। वर्क प्लेस पे सबॉर्डिनेट्स और अपने बॉस का सुर, ताल और लय शानदार रखा तो आपको तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, टाइम को समझना होगा, बहुत अमूल्य है। भाई बहन और परिवार के साथ संबंध मजबूत करिए, लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ रिश्तों में बॉन्डिंग मजबूत करिए तो प्यार, इश्क और मोहब्बत घूमने फिरने के पूरे मौके मिलेंगे। कुछ लोगों की आलोचना करके आप अपना ही नुकसान करने वाले हैं। बुधवार के दिन रामायण के किष्किंधा कांड का पाठ करें, पक्षियों को भीगे हुए हरे चने खिलाएँ और पक्षी खरीद के उन्हें आजाद कर दीजिए। कुंभ राशि, यहाँ फिफ्थ हाउस और एट्थ हाउस के लॉर्ड होकर अब वो सेकंड हाउस में रहेंगे। पैसा जोड़ना, पैसे से पैसा कमाना, पैतृक संपत्ति के मामले सॉल्व करना बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। भोजन, खान पान और अच्छी नींद आपको आगे रखेंगे। आपको कोई एलर्जी की वरना तकलीफ हो सकती है। मेरे प्रिय साथियों, वाणी पर कंट्रोल रखना पड़ेगा, वरना कुछ बुरा बोल के आप अपने ही लोगों के साथ गलतफहमी पैदा करने वाले हैं। बिजनेस में आपको आपकी उम्मीद के अनुसार लाभ मिले और धन मिले, इसके लिए कुछ स्पेशल आपको करना होगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आपके पक्ष में समय है, प्रसन्नता मिलेगी, आपके सपने साकार हो सकते हैं, हायर एजुकेशन के लिए बाहर भी जा सकते हैं, बस अप्लाई करिए।
लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के बीच मनभेद और मतभेद, गलतफहमियां, प्यार, इश्क और मोहब्बत दूर कर देगी, इससे बचना होगा। बुधवार के दिन बुध के ओम बुम बुधाय नमः एक माला जाप करिए। हरे रंग की चूड़ियां, कंगन अपनी बहन, बुआ, बेटी, पत्नी या किसी और महिला को भी आप डोनेट कर सकते हैं, गिफ्ट कर सकते हैं। मीन राशि, बुध फोर्थ हाउस और सेवंथ हाउस के लॉर्ड होकर अब आपकी राशि में विराजमान रहेंगे। कुछ बेवजह बोलना, गलत बोलना आपके बीच में गलतफहमी पैदा कर सकता है। ओवर कॉन्फिडेंस आ सकता है। वर्क प्लेस पर आपकी जल्दीबाजी, लेट लतीफी और आलस्य आपको कहीं ना कहीं तकलीफ में डाल सकती है। जॉब और बिजनेस में परेशानियां क्रिएट करने वाले, चतुराई दिखाइए, समझदारी दिखाइए, नेगेटिविटी को घर के बाहर रखिए, ये काम आप आसानी से कर सकते हैं। मैरिड लोगों के लिए प्यार, इश्क और मोहब्बत बढ़ेगा और अनमैरिड लोगों को अच्छा साथी मिल सकता है। मां और परिवार में शांति के लिए आपको कोई त्याग करना पड़ेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आलस्य, ओवर कॉन्फिडेंस आपको टेंशन और डिप्रेशन डाल सकता है। फैटी लीवर और जो लोग कहीं के नशा पत्ता करते हैं उनके लिए हेल्थ खराब हो सकती है, अलर्ट रहें। बुधवार के दिन श्री गणेश जी मंदिर में दूर्वा और लाल पुष्प श्री गणेश जी को अर्पित करते हैं और ओम गंग गणपति नमः की कम से कम एक माला जाप करिए, आपका कल्याण होगा। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट से भी जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।